Hello students, welcome back to my class. आज की क्लास में हम लोग writs के बारे में बात करेंगे। सो writs क्या हैं, किन आर्टिकल्स में इनको रखा गया है, supreme court and high court की क्या ज्यूरिसडिक्शन है writs को लेकर, एंड types of writs, ये सारी चीज़ें हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। But before starting my class, do subscribe my channel and press the bell icon for the upcoming notifications, क्योंकि जितने भी अपकमिंग, अ, वीडियोज़ होंगे वो बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ही आपको मिलते रहेंगे। तो अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम writs के ज्यूरिसडिक्शन की बात करते हैं तो दो मेन आर्टिकल्स हैं जो आप यहाँ बोर्ड पर देख सकते हैं। article 32 जिसमें सुप्रीम कोर्ट को एम्पावर किया गया है कि जो भी, अ, फंडामेंटल राइट्स हैं अगर वो वायलेट होते हैं तो सुप्रीम कोर्ट writs जारी कर सकता है। अंडर आर्टिकल 226 हाई कोर्ट्स को एम्पावर किया गया है कि वो writs जारी कर सकते हैं। तो अभी जान लेते हैं कि writs एक्चुअली है क्या। writs ब्रिटिश कानून में राजा इनको जारी करता था। ये स्पेशल, अ, कुछ राइट्स होते थे, विशेषाधिकार रिट भी इनको बोल सकते हैं। तो ब्रिटिश जो राजा हैं वो इनको जारी किया करते थे, ठीक है। एंड अगर हम India में बात करते हैं बिफोर 1950, ठीक है, जब हमारा indian constitution लागू होता है उससे पहले की बात है, तीन यहाँ पर ये हाई कोर्ट्स थे। तीन हाई कोर्ट्स जो थे India में ये ही केवल writs जारी कर सकते थे, ठीक है। बट जब हमारा constitution लागू हो गया, एनफोर्स हो गया 26 जनवरी 1950, उसके बाद ये जो राइट्स हैं ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट इन दोनों में डिवाइड हो गए, ठीक है। तो ये जो मैंने डिस्कस कर दिया है, supreme court under article 32 and high courts, uh, under article 226 after the enforcement of, uh, Indian constitution. So first of all हम लोग डिस्कस करेंगे habeas corpus. Habeas corpus literally mean to have a body, और अगर हिंदी में बात करें तो हैबियस कॉर्पस को हम बंदी प्रत्यक्षीकरण भी बोलते हैं। इसका मतलब यहाँ पर ये है कि अगर किसी भी पर्सन को अरेस्ट किया गया है तो उसे 24 घंटे के अंदर कोर्ट में पेश किया जाएगा, ठीक है। तो अगर कोर्ट यहाँ पर ये देखता है कि कोई भी, अ, लॉफुल जस्टिफिकेशन नहीं मिल रहा है या फिर किसी भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से उस पर्सन को अरेस्ट किया गया है तो उसे रिलीज़ किया जा सकता है, उसे फ्री कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ सीधे, अ, हैबियस कॉर्पस का मतलब ये है कि किसी भी पर्सन को अनकॉन्स्टिट्यूशनली अरेस्ट नहीं किया जा सकता है, ठीक है। बिफोर article 32 भी indian constitution में पर्सनल लिबर्टी को गारंटी दी गई है इन आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 में क्लियरली कहा गया है कि no person shall be deprived of his life और personal liberty except according to procedure established by law. किसी भी पर्सन को उसकी लाइफ से डिप्राइव नहीं किया जाएगा, वंचित नहीं किया जाएगा और ना ही अनलॉफुल तरीके से उसे अरेस्ट किया जा सकता है। तो पर्सनल लिबर्टी को 21 में भी गारंटी दी गई है। तो नेक्स्ट रिट है हमारी मैंडेमस। मैंडेमस मीन्स परमादेश या कमांड।
इसका बेसिकली मतलब होता है कंट्रोल रखना, to control over the government officials, subordinate courts, institutions and corporations. तो हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, दोनों ही इसको इशू कर सकते हैं, ठीक है। किसके अगेंस्ट इशू नहीं किया जा सकता है? तो किसी भी, अ, लेजिस्लेटिव असेंबली, लेजिस्लेटिव काउंसिल या लेजिस्लेटिव बॉडी के अगेंस्ट इसको इशू नहीं कर सकते हैं। ओके, प्रेसिडेंट हुए, गवर्नर हुए, और बाकी जितने भी writs हैं आप देखिएगा, प्रेसिडेंट, गवर्नर और किसी भी चीफ जस्टिस, कोर्ट के किसी भी चीफ जस्टिस के अगेंस्ट इसको इशू नहीं किया जा सकता है। और इसके अलावा जो भी writs हैं उनको भी किसी भी, अ, चीफ जस्टिस, गवर्नर और, अ, प्रेसिडेंट के अगेंस्ट उनको इशू नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो रिट है हमारी, ये इन तीनों के अगेंस्ट ही इशू की जा सकती है। एंड, अ, वन मोर थिंग, किसी भी इंडिविजुअल के अगेंस्ट इस रिट को, मैंडमस को इशू नहीं किया जा सकता है। सो नेक्स्ट रिट यहाँ पर है प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन मीन्स प्रतिषेध, and in English we can say prohibit. So prohibit का मतलब बेसिकली आप समझ गए होंगे, यहाँ होता है रोकना या किसी भी काम को करने से रोकना। तो जो भी हाई कोर्ट्स हैं वो अपने सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को यहाँ पर रोकते हैं, उनको प्रोहिबिट करते हैं कि भाई अभी रुक जाइए, ठहर जाइए, ये जो भी आपने केस या जो भी आपने डिसीजन दिया है वो आपके ज्यूरिसडिक्शन से बाहर है, आपके दायरे से बाहर है, so you can stop it, क्योंकि ये आपको प्रोहिबिट करता है, ठीक है। तो यहाँ ये जो रिट है प्रोहिबिशन, ये लगाई जा सकती है, ठीक है। तो किसके अगेंस्ट ये रिट लगाई जा सकती है? ओनली जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल अथॉरिटीज़। जो भी यहाँ पर जुडिशियल अथॉरिटीज़ हैं या क्वासी जुडिशियल अथॉरिटीज़ हैं, केवल उनके अगेंस्ट ही लगाई जा सकती है। और किसके अगेंस्ट नहीं, अ, जारी की जा सकती है? तो इंडिविजुअल के अगेंस्ट ही रिट जारी नहीं की जा सकती है, एंड जो भी लेजिस्लेटिव या एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ हैं उनके अगेंस्ट जारी नहीं की जा सकती है, ठीक है। और जो, अ, प्रेसिडेंट हैं और गवर्नर हैं किसी भी स्टेट के, उनके अगेंस्ट भी इस रिट को जारी नहीं किया जा सकता है। सो नेक्स्ट रिट है certiorari. It means to be informed, और अगर हिंदी में बात करें तो हिंदी में इसको बोलेंगे उत्प्रेषण, ठीक है। तो यहाँ इस रिट का मतलब होता है कि जो भी हाई कोर्ट्स हैं वो अपने लोअर कोर्ट को, यानी कि जो भी इंफीरियर कोर्ट्स हैं, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं, उनको यहाँ पर ऑर्डर देते हैं, उनको इन्फॉर्म करते हैं, ठीक है। और उनको ये पूछते हैं कि भाई जो भी पेंडिंग वर्क्स हैं वो पेंडिंग क्यों हैं, ठीक है। तो जो भी पेंडिंग उनके मैटर्स होते हैं उसके बारे में भी ये क्वेश्चनिंग कर सकते हैं अंडर दिस रिट, ठीक है। तो यहाँ किसके अगेंस्ट ये, अ, रिट जारी की जा सकती है? Constitutional bodies, statutory bodies and non statutory bodies के अगेंस्ट ये रिट जारी की जा सकती है। किसके अगेंस्ट जारी नहीं की जा सकती है? Again I am telling you कि जितनी भी writs होती हैं वो प्रेसिडेंट, गवर्नर, चीफ जस्टिस के अगेंस्ट जारी नहीं की जा सकती हैं। एंड एडिशनली ये जो रिट है ये किसी इंडिविजुअल या प्राइवेट बॉडी के अगेंस्ट भी जारी नहीं की जा सकती है। And additionally one more important thing, ये जो रिट है ये मैंडेमस एंड प्रोहिबिशन इनका मिक्सचर है। So what is the difference between prohibition and certiorari? अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि प्रोहिबिशन क्या है और सर्शियोरारी क्या है, ठीक है। ये दोनों ही writs हैं अंडर article 32। तो यहाँ बेसिकली तीन स्टेप्स हैं जो कि इन दोनों के बीच में, अ, डिफरेंस को बताते हैं। फर्स्ट इज, अ, इश्यू, तो किसके अगेंस्ट ये इश्यू की जाती है? तो प्रोहिबिशन और सर्शियोरारी ये दोनों ही कोर्ट्स और ट्रिब्यूनल्स के, अ, अगेंस्ट इशू की जाती हैं। हाई कोर्ट्स और, अ, जो भी, अ, हायर कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट है वो अपने से जो इन्फीरियर कोर्ट्स हैं या सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं या जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल बॉडीज़ हैं उनके अगेंस्ट इनको इशू करते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। सेकंड यहाँ पर है टू प्रोहिबिट द ट्रिब्यूनल। जो प्रोहिबिशन है वो, अ, यहाँ पर, अ, प्रोहिबिट करता है ट्रिब्यूनल्स को, and certiorari to quash the order और डिसीजन, ठीक है। तो दोनों में बेसिकली ये एक डिफरेंस है। फिर नेक्स्ट अगर हम थर्ड स्टेप की बात करते हैं तो third step is prohibition is at earlier stage. Prohibition पहले होता है, पहले प्रोहिबिट किया जा रहा है, and certiorari is on later stage, ठीक है। तो बेसिकली ये बेसिक डिफरेंस है सर्शियोरारी एंड प्रोहिबिशन में। So next writ is quo warranto. It means by what authority और under what warrant you act in such a way. किस अधिकार से, किस अथॉरिटी से आप ये काम कर रहे हैं। अगर कोई भी पर्सन है या फिर कोई भी पब्लिक ऑफिशियल है जो अपनी पोस्ट का या अपने राइट का मिसयूज़ करता है अनकॉन्स्टिट्यूशनली, तो उसके अगेंस्ट ये रिट जारी की जा सकती है। तो किसके अगेंस्ट ये रिट जारी नहीं की जा सकती है? President, governor, chief justice, chief justice किसी भी स्टेट, अ, अ, हाई कोर्ट के भी हो सकते हैं या फिर, अ, सुप्रीम कोर्ट के भी हो सकते हैं, ओके। और किसी भी ऐसे पर्सन के अगेंस्ट जो किसी, अ, पब्लिक ऑफिशियल या, अ, किसी भी पब्लिक डिपार्टमेंट से रिलेटेड ना हो, उसके अगेंस्ट ये रिट जारी नहीं की जा सकती है। तो ये सारी चीज़ें। सेकंड, अ, किसी भी लेजिस्लेटिव बॉडी, किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी के अगेंस्ट भी रिट जारी नहीं की जा सकती है। So now we can discuss the jurisdiction of Supreme Court and High Court regarding writs. तो writs को लेकर क्या क्षेत्राधिकार है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का, उनको डिस्कस करेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ देखते हैं कि अंडर article 32 सुप्रीम कोर्ट का जो, अ, ज्यूरिसडिक्शन है वो फंडामेंटल राइट्स तक है। जैसा कि आपने अभी तक पढ़ा है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो as a guardian, as a protector of fundamental rights काम करता है, ठीक है। तो अगर सपोज किसी पर्सन के फंडामेंटल राइट्स अगर वॉयलेट होते हैं, so you can go to Supreme Court directly और, through high court. तो पहले वो हाई कोर्ट भी जा सकता है और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, या फिर वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट भी जा सकता है, ठीक है। बट अंडर article 226 अगर हम देखते हैं यहाँ हाई कोर्ट, उसके पास यहाँ फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड तो uh, अधिकार है, ज्यूरिसडिक्शन है कि वो फंडामेंटल राइट्स अगर वॉयलेट होंगे तो उनको रोकने की कोशिश करेगा, ठीक है। बट इसके साथ ही अदर पर्पस वर्ड भी जुड़ा हुआ है। सो, यहाँ अदर पर्पस का वर्ड मतलब है जनरल लॉज, ऐसे कानून जो डिस्कस नहीं किए गए हैं constitution में उनको भी यहाँ पर लाया जा सकता है, या फिर कुछ ऐसे जनरल लॉज जो हैं उनके अगेंस्ट भी यहाँ हियरिंग हो सकती है। तो अगर इस स्टेप पर देखते हैं तो हाई कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा बड़ा है। तो नेक्स्ट स्टेप हम लोग डिस्कस करते हैं, सुप्रीम कोर्ट जो रिट इशू करता है वो किसी भी इंडिविजुअल और गवर्नमेंट के अगेंस्ट हो सकता है, ठीक है। बट अगर हम लोग यहाँ हाई कोर्ट की बात करते हैं तो हाई कोर्ट जो है वो रिट सिर्फ अपने स्टेट के ही इंडिविजुअल, स्टेट के जो लोग हैं उनके अगेंस्ट जारी कर सकता है, या फिर जो दूसरा स्टेट है उसके अगेंस्ट जारी कर सकता है, ठीक है। इसके अलावा ऐसा नहीं है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अगेंस्ट जारी कर दे या सेंट्रल जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उनके अगेंस्ट रिट जारी कर दे, ऐसा नहीं हो सकता है। या ये भी नहीं हो सकता है कि भाई दो चार स्टेट्स के इंडिविजुअल के अगेंस्ट वो रिट जारी कर दे, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ हाई कोर्ट जो है वो अपने ही स्टेट के इंडिविजुअल या गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो भी हम लोगों ने डिस्कस किए अभी, तो उनके अगेंस्ट रिट जारी कर सकता है। तो अगर इस पर्सपेक्टिव में हम लोग देखते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का ज्यूरिसडिक्शन हाई कोर्ट से ज़्यादा बड़ा है। इसके साथ ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये हम लोग डिस्कस कर सकते हैं कि जो भी article 32 है, तो हमने क्या पढ़ा है कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं ये आपके आर्टिकल 12 टू 35 तक आते हैं, ठीक है। तो article 32 जो है वो फंडामेंटल राइट्स में ही आता है, यानी कि जो writs हैं article 32 है ये अपने आप में ही एक फंडामेंटल राइट है, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट जिसको अंडर article 32 यहाँ पर writs का जो ज्यूरिसडिक्शन है वो दिया गया है, writs प्रदान की गई हैं, तो यहाँ फंडामेंटल राइट्स का प्रोटेक्टर हम उसको बोल सकते हैं, गार्जियन बोल सकते हैं। तो यहाँ जो भी ज्यूरिसडिक्शन या जो भी ड्यूटीज़ आप कह सकते हैं जो सुप्रीम कोर्ट को दी गई हैं अंडर article 32, तो वो इसको रिफ्यूज़ नहीं कर सकता है, मना नहीं कर सकता है, उसको ये काम करना ही है, उसको as a guardian of fundamental rights काम करना ही है। और अगर हम लोग यहाँ हाई कोर्ट्स के बारे में बात करें तो article 226 को देखिए, ये फंडामेंटल राइट्स में तो नहीं आता, ठीक है। तो हम हाई कोर्ट्स को फंडामेंटल राइट्स का प्रोटेक्टर और गार्जियन तो नहीं बोलेंगे ना, ठीक है। तो यहाँ हाई कोर्ट्स जो हैं ये writs जो इनको मिली हुई हैं, writs जो ये इशू करते हैं, इसको नकार भी सकते हैं, ठीक है। अपने इस ज्यूरिसडिक्शन को ये नकार भी सकते हैं, रिफ्यूज़ कर सकते हैं, बट सुप्रीम कोर्ट इसको रिफ्यूज़ नहीं कर सकता है, ठीक है। तो आई होप सो रिट से रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ थे आपके वो अब तक रिजॉल्व हो गए होंगे। और अगर आपकी कुछ भी क्वेरीज हैं so do let me know in the comment section. मिलते हैं किसी और क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care, bye bye.